शिक्षक साथियों नमस्कार, मेरे चैनल EDUCATOR JI में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। यह वीडियो वैसे शिक्षक साथियों से संबंधित है जो शिक्षक साथी प्रगणक के कार्य में अभी व्यस्त हैं और अंतिम रूप से लगे हुए हैं। तो यह वीडियो जो है उनके सभी प्रकार के प्रपत्रों को भरने से लेकर है, जो उन्हें प्रगणक के रूप में सभी प्रकार का प्रपत्र मिला है, जैसे भाग एक, भाग दो, भाग तीन, भाग चार, ये सभी जो प्रपत्र मिले हैं इसको कैसे भरा जाए इससे संबंधित है। तो इस वीडियो में सभी प्रपत्रों को यहाँ प्रपत्र रखकर भरा जाएगा और हम लोग समझेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो सबसे पहला प्रपत्र भाग एक, यहां आप देख रहे हैं सबसे पहला प्रपत्र संक्षिप्त मकान सूची। यहां जिला का नाम, जैसे मान लिया जाए कि जिला का नाम यहां भरना है, ये है भोजपुर, ठीक है, और कोड, तो भोजपुर अगर होगा तो कोड है जीरो सेवन, इस तरह से। और मानक अंक का ही प्रयोग करना है। इसके बाद प्रखंड का नाम, तो कुछ भी प्रखंड का नाम हो सकता है, जैसे जगदीशपुर। आपको जो बैग में एक सूची मिली है, यहां जो आप सामने देख रहे हैं इस प्रकार की एक मिली है सूची जिसमें सारे कोड दिए हुए हैं, उससे आप हेल्प लेंगे और भरेंगे। तो यहां जगदीशपुर अगर है तो यहां सूची में आप देखेंगे कि सात, यहां बाकी जीरो जीरो कर देंगे। आपका अलग होगा, जो भी जिस जिले से और जिस प्रखंड से आप संबंधित है उसका कोड भरेंगे जो आपको मिला हुआ है। इसके बाद इसमें पंचायत जो भी हो उसका नाम लिख लेना है और पंचायत का कोड डाल लेना है इसमें। जैसे मान लिया जाए कि कोड है ग्यारह, तो ये जो दो बचा यहां पीछे जीरो जीरो लगा देंगे, ठीक है, और उसमें पंचायत का नाम लिख देंगे। इसके बाद गणना ब्लॉक नंबर और गणना उप ब्लॉक नंबर, यहां आपको ध्यान देना है। अगर आपको उप नहीं मिला है तो इसमें क्या करेंगे, जीरो जीरो। जैसे अभी मान लिया जाए कि गणना ब्लॉक नंबर आपका यहां गणना ब्लॉक नंबर जो है अगर बारह है तो यहां हो जाएगा जीरो जीरो, ठीक है। और उपगणना ब्लॉक अगर क है, जिसे क बोल रहे हैं उसे एक लिखना है, नहीं है तो जीरो जीरो डाल देंगे, अगर है तो जीरो एक डाल देंगे, ठीक है। अब यहां वार्ड संख्या, यहां वार्ड संख्या में वही भर देंगे, जैसे मान लिया जाए पांच है तो जीरो पांच या पांच हिंदी में भी यहां लिख सकते हैं। और कोड नंबर में वही हो जाएगा जीरो पांच और इधर क्या करेंगे जीरो जीरो भर देंगे। तो इस तरह से ये भर लेना है।
इसके बाद गणना ब्लॉक की संख्या, ये गणना या उपगणना जो भी मिला होगा, तो यहां पर संख्या जैसे यहां है बारह तो यहां भी बारह, और अगर क या एक होगा तो यहां पर लिख देंगे कोष्ट में ब्रैकेट में एक, अगर नहीं होगा तो नहीं लिखेंगे। अब परिवार की संख्या, तो जनरली जो भी प्रगणक है परिवार की संख्या यहां पर एक से प्रारंभ होगी और जितना अंतिम क्रम संख्या, ध्यान दीजिएगा परिवार की संख्या वही होगी जो आपको जो भरे हैं मकान सूची विवरणी में, तो जितना क्रम गया होगा वो परिवार की संख्या होती है। तो यहां पर अगर 80 गया है तो 80, एक से 80, यहां जीरो भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से ये भरना है और जब ये भरें तो आप अपने पर्यवेक्षक से एक बार इसे जरूर दिखा लें। इसके बाद है आपका यहां भाग दो, ठीक है। तो भाग दो तो कई बार ये बताया जा चुका है, वही है यहाँ मकान सूची विवरणी है, जिला का कोड है, तो जिला का कोड है, जैसे मान लिया जाए कुछ भी इसमें जो भी जिला का है आपको मिला है भर लेंगे, जीरो जीरो यहाँ एट जो भी है। यहाँ अगर आपका जो नगर और ग्राम जो है यही पंचायत है, ठीक है, ये पंचायत है जो आपको मिला है। मान लिया जाए ये बारह है तो यहाँ जीरो जीरो, आपका वार्ड अगर दस है तो यहाँ दस लिखेंगे, ये बचेगा तो जीरो जीरो कर देंगे। और यहाँ गणना ब्लॉक मान लिया जाए कि आपका सत्तर है तो सत्तर इधर जीरो जीरो कर देंगे। और अगर उपगणना ब्लॉक सत्तर क या सत्तर एक है तो एक ही भरेंगे, नहीं है तो केवल दोनों में जीरो जीरो, अगर है एक, उप अगर है तो एक, बस इस तरह से आप भर लेंगे। और ये सब तो पहले बताया जा चुका है और अगले वीडियो में भी इस पर एक स्पेशल वीडियो बनेगा। ये आप कैसे भरेंगे, ये नंबरिंग कैसे करेंगे, संख्या जैसे जीरो एक जीरो एक, यहाँ जीरो दो है तो ये सब कैसे होगा ये आप देखेंगे। यहाँ सबसे सिग्नेचर करवाना है परिवार के मुखिया से। तो ये हुआ भाग दो। अब है ये भाग तीन, यहाँ ये भी भरना है। ये है कौन सा है, ये संक्षिप्त मकान सूची, ठीक है। यहां पर ये आठ कॉलम वाला है जो यहाँ बेघर वाला, ठीक है, पहचान, तो ये भी भरना है, नहीं है इसमें तो उसका भी अभी आप देखेंगे जैसे जिला का नाम, तो इसमें जिला का नाम लिख देंगे, इसमें जिला का कोड लिख देंगे, प्रखंड का इसमें नाम लिखेंगे और प्रखंड का जो भी कोड होगा लिख देंगे। जैसे मान लिया जाए कि प्रखंड का यहाँ आठ कोड है तो ये जो बचा यहाँ जीरो जीरो कर देंगे, ठीक है। पंचायत का यहाँ नाम लिख देंगे, जो भी आपका पंचायत होगा जो आपको मिला हुआ है एक फॉर्म में, फॉर्मेट में सूची मिली है। और यहाँ कोड जैसे मान लिया जाए कि बारह है यहाँ, तो यहाँ जीरो जीरो कर देंगे, ठीक है। वार्ड संख्या जो भी होगा, जैसे मान लिया जाए पांच नंबर वार्ड है तो यहाँ कोड पाँच और इधर का सारा ज़ीरो ज़ीरो कर देंगे। गणना ब्लॉक नंबर, जैसे मान लिया जाए कि आपका पचास मिला हुआ है तो पचास इधर ज़ीरो ज़ीरो कर देंगे, अगर उप है तो ज़ीरो एक और नहीं है तो छोड़ देंगे। अब अगर ये बेघर वाला है, ठीक है, स्थान का विवरण अगर ये नहीं है तो इसको काट देंगे ऐसे और नील लिख देंगे ऐसे। अपने पर्यवेक्षक से सलाह लेंगे। ये जो अभी बताया जा रहा है ये पर्यवेक्षक महोदय के सलाह से ही ये बताया गया है। अगर नहीं है तब बेघर का ये जनरली गणना क्षेत्र में ये नहीं होगा, क्योंकि बहुत ही कम ऐसे अब परिवार हैं जो बिना मकान के कहीं पुल पुलिया के नीचे रह रहे हैं ऐसा, या खुले आसमान के नीचे रह रहे हैं, ऐसा बहुत कम ही है। तो इस तरह से ये करेंगे, पूछ के करेंगे, ठीक है। यहाँ पृष्ठ चूंकि एक ही है तो पृष्ठ संख्या सब में देना है। पृष्ठ संख्या उसमें अधिक होगा जो भाग दो है, जिसमें मकान सूची विवरणी भरनी है, तो उसमें एक दो तीन चार सब पर नंबरिंग कर देंगे। है ये भाग चार, तो जिला, जिला का कोड जो भी है, मान लिया जाए अगर जिला कोड पांच है तो जीरो पांच। इसके बाद नगर निकाय या प्रखंड जो भी है तो उसका कोड अगर दस है तो यहाँ जीरो कर लेंगे। पंचायत का कोड अगर पांच है तो यहाँ पांच और ये सब जीरो जीरो डाल देंगे। ये सभी उदाहरण है। वार्ड अगर आपका चार नंबर वार्ड है तो ये सब जीरो जीरो कर देंगे। गणना ब्लॉक अगर तीस नंबर गणना ब्लॉक है तो यहाँ तीन जीरो कर देंगे और इधर जीरो जीरो कर देंगे। अगर आप उपगणना ब्लॉक से हैं तो एक यहाँ करेंगे, नहीं तो दोनों में जीरो जीरो कर देंगे, ठीक है। इसके बाद गणना ब्लॉक की जनसंख्या, इसमें देखिए यहां लिखना बहुत ही जरूरी है। गणना ब्लॉक की जनसंख्या, तो जितने भी जो मकान सूची विवरणी है उसमें परिवार के सदस्यों की जो कुल संख्या है, कुल अगर आपका 80 नंबर क्रम गया है तो सबका संख्या जोड़ के यहां पर लिखना है, ये ध्यान दीजिएगा। वही होगा जनसंख्या, क्योंकि प्रत्येक परिवार में परिवारों की संख्या हम पूछ चुके हैं और उस प्रपत्र पे लिख चुके हैं, तो उसमें सब जोड़ेंगे परिवार के कुल सदस्यों की संख्या जो भी हो, 200, 300, 400, 500 जो भी आएगा वो इसमें भरेंगे। इसके बाद है आवासीय मकानों की संख्या, यहां पर यहां मकान की संख्या, न कि भवन की, मकान की संख्या लिखेंगे, ठीक है। और यहां परिवार की संख्या लिखेंगे, ठीक है ना, परिवार की संख्या। तो जितना तक सूची पहुंचा होगा वो परिवार की संख्या होगा, और प्रत्येक परिवार में जितने भी सदस्य हैं सबको जोड़ के इसमें लिखना है, ये ध्यान देना है। इसके बाद प्रगणक का इसमें हस्ताक्षर करना है और यहाँ अपना प्रगणक का नाम लिखना है। ये पर्यवेक्षक के हस्ताक्षर के लिए है। तो जो भी प्रपत्र आप भर रहे हैं अपने पर्यवेक्षक को पहले दिखा लेंगे।
इसके बाद एक और प्रपत्र है चालान के रूप में, तो यहाँ जिला का नाम लिख लेंगे, यहाँ जिला का कोड लिख लेंगे, यहाँ प्रखंड का नाम लिख लेंगे, यहाँ प्रखंड का कोड लिख लेंगे, यहाँ पंचायत का नाम, यहाँ पंचायत का कोड और यहाँ वार्ड संख्या लिख लेंगे। इसके बाद जो आपको गणना ब्लॉक आवंटित हुआ है वो इसमें लिख देंगे। जैसे मान लिया जाए कि गणना ब्लॉक मिला है पचासी तो पचासी और पचासी को मिला है तो पचासी और कोष्ट में एक, ये इस तरह से लिख देना है। बाकी यहाँ स्थान और दिनांक जो पर्यवेक्षक हैं उनसे पूछ के आप भरिएगा और यहाँ अपना हस्ताक्षर और यहाँ अपना स्पष्ट अक्षरों में नाम लिखना है, यहाँ हस्ताक्षर करना है। तो ये है चालान, इसी के जैसा और नीचे भी है इसके फॉर्मेट के नीचे, तो इसको भी भरना है। तो इस तरह से सभी प्रपत्र को भर लेना है। मुझे आशा है कि सभी प्रपत्र को भरने में इस वीडियो से अवश्य सहायता मिलेगी। अगर कहीं त्रुटि दिख रही है या कुछ समझ में नहीं आया है तो निसंकोच कमेंट करें, अगला वीडियो इसको ध्यान में रखते हुए बनाया जाएगा। वीडियो को बनाने का मूल उद्देश्य यही है कि शिक्षक बंधुओं को इससे कुछ सहायता मिले और उनका काम सुगम हो। धन्यवाद।